हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आज हम SSC CGL 2023 Tier 1 का 14 जुलाई का first shift का पेपर सॉल्व करेंगे। तो आपको क्या करना है, जो भी क्वेश्चन आपके सामने आता है पहले खुद से ज़रूर सॉल्व करना। आपके पास आंसर की है तो आप सारे क्वेश्चंस खुद से ज़रूर करें, तभी आपको फ़ायदा होगा। मैं आपको फिर से बता रहा हूँ, जो भी इसमें पैटर्न है आप देखोगे, जैसे फिगर सीरीज का क्वेश्चन है ना, इसमें जो पैटर्न है पहले भी कई बार पूछा गया है और मैंने आपको जो प्लेलिस्ट दी है फिगर सीरीज की, आप देखोगे चैनल पर जाके सारी प्लेलिस्ट बनाई, उसमें इतने सारे क्वेश्चन है ना, अगर आप उनकी प्रैक्टिस करोगे वो इनफ है, सारे लेटेस्ट क्वेश्चन है। फिगर सीरीज में आपको ये पैटर्न हर वीडियो में नज़र आएगा। पहले भी मैंने आपको कई बार बताया, मैंने आपको, आपको लिंक भी शेयर किया था टेलीग्राम में, लेकिन आप देखते ही नहीं हो। तो आप देखो इसमें वही पैटर्न है। अब मैंने बताया है ऑल्टरनेट पैटर्न क्या होता है। आप देखोगे जब मैं यहाँ से यहाँ जाऊँगा एक पैटर्न लगेगा, फिर यहाँ से यहाँ जाऊँगा एक दूसरा पैटर्न लगेगा, यही दो पैटर्न रिपीट होते रहेंगे। तो यहाँ पे आप देखो एग्जाम में आप सारे एलिमेंट को मूव करा के नहीं देख सकते हो। फिगर सीरीज के क्वेश्चन जब इस तरीके से आपको मिलेगा तो आपको ये देखना है कि कोई भी एक एलिमेंट को देखो कैसे मूव कर रहा है, उसमें पैटर्न ढूंढने की कोशिश करो। आप सारे एलिमेंट को मैं जो मूव कर रहे हैं उनका पैटर्न देख सकते हो, लेकिन एग्जाम में आप ऐसे कर नहीं पाओगे, टाइम लग जाएगा। तो आपको क्या करना है, कोई भी एक एलिमेंट देखो। अब देखो यहाँ पे मैं देखता हूँ कि ये वाला एलिमेंट देखता हूँ, जब हम यहाँ से यहाँ जा रहे हैं, ठीक है, आपको ये देखना है, जब हम यहाँ से यहाँ जा रहे हैं तो क्या चेंज हो रहा है। मैं इस बॉक्स को देखता हूँ, ये जो आपका बॉक्स है आप देखोगे ये यहाँ पहुँच गया, यानी कि मैं ये ऐसे आपको डिनोट कर सकता हूँ कि ये एक स्थान ऊपर चले गया, ये कॉर्नर वाला। फिर उसके बाद आप देखो ये तीन चले गया, यानी कि ये एक स्थान ऊपर चले गया, आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। जब हम यहाँ से यहाँ गए तो ये तीन यहाँ पे दिखा। फिर आप देखो ये इक्वल टू यहाँ पे पहुँचा हुआ है, तो इसका मतलब आप देखो इक्वल टू है तो इसका मतलब यहाँ पे क्या होगा, ये स्टार जो होगा ये यहाँ होगा। तो यहाँ पे आप कह सकते हो ये आपका यहाँ पे स्टार आना चाहिए, इस तरीके से स्टार आना चाहिए, ठीक है। ये आप बोलोगे तो यहाँ पे स्टार आना चाहिए, तो ऑप्शन देखो ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट, दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए। अब आप देखो इन दो ऑप्शन में तीन और चार में आप देखोगे कि यहाँ पे स्टार है। अब इसमें आपको कैसे देखना है मैंने आपको बताया। आप देखो दोनों ऑप्शन में अगर आप इन तीनों एलिमेंट को देखते हो तो तीनों सेम है। अगर हम इसमें कोई पैटर्न ढूंढने की कोशिश करते हैं तो हमें अपना आंसर नहीं मिलेगा, क्योंकि आप देखो यहाँ आपका ट्राइंगल है, फिर बॉक्स है, फिर नाइन है, तीनों सेम है। अगर मैं ये तीनों एलिमेंट देखता हूँ तो आप देखोगे इक्वल टू स्टार तीन है, इक्वल टू स्टार तीन है, लेकिन यहाँ पे जो डिफरेंट एलिमेंट है वो कौन सा है, यहाँ सी है, यहाँ डी है। तो मुझे देखना भी ऐसे ही है, कौन से एलिमेंट देखने हैं, बता चुका हूँ कई बार, तो फिगर सीरीज वाली वीडियो जरूर देख लेना। तो यहाँ पे देखो सी है, डी है, तो अब मैं ये देखता हूँ कि ये सी और डी आ कैसे रहा है। आप देखोगे कि यहाँ पे तीन है, अब ये ओ कैसे आया, आप कहोगे ये वाला एलिमेंट यहाँ आ गया, ठीक है, यहाँ आ गया। फिर आप देखोगे जब मैं यहाँ से यहाँ गया, ठीक है, इस वाले फिगर से जब मैं यहाँ गया तो ये जो बीच में ओ है ना, या आप इसे सर्किल बोले, ये गायब हो गया, यानी कि ये वाला एलिमेंट यहाँ से गायब हो गया, इसकी जगह बीच में नया एलिमेंट आ गया, ये स्टार आ गया। फिर जब मैं यहाँ से यहाँ गया तो आप देखोगे डी वाला बीच में आ गया, आप देखो ये डी आ गया ना बीच में। अब जब मैं यहाँ से यहाँ जाऊँगा तो ये डी गायब हो जाना चाहिए, यानी कि इस डी की जगह कोई नया एलिमेंट आना चाहिए। वो क्या आना चाहिए हमें नहीं पता। अब देखो ऑप्शन में देखो यहाँ पे फिर से डी है, क्या ऐसा हो रहा है? पैटर्न नहीं है, तो ये भी आपका आंसर गलत हो गया, मतलब ऑप्शन गलत हो गया। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? थर्ड ऑप्शन हो जाएगा। तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे पैटर्न क्या हुआ, आप देखोगे एक बार तो ये हुआ कि ये वाले कॉर्नर वाला जो ये कॉर्नर में है ये वाला बीच में आया, फिर बीच वाला एलिमेंट गायब हो गया, फिर ये डी बीच में आया है, आप देखो फिर बीच वाला गायब हो गया। तो इसका मतलब अब यहाँ पे नया एलिमेंट आएगा, नया एलिमेंट इसमें सी है, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ गया आपको? ऐसे आपको क्वेश्चन करना है। अब आप देखो सारे एलिमेंट को मूव करा के देखोगे ना, पैटर्न देखोगे वो भी आपको यहाँ पे मिल जाएगा कि कौन सा एलिमेंट कहाँ जा रहा है। तो दो पैटर्न आपको यहाँ पे नजर आएंगे, तो ऑल्टरनेट पैटर्न है। तो इसका आंसर आपका क्या है? थर्ड ऑप्शन है। ऐसे ही आपको एग्जाम में देखना और कौन सा एलिमेंट देखना है वो भी मैंने आपको बता दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है यहाँ पे नंबर एनालॉजी का क्वेश्चन है। पाँच से पैंतालीस है, तीन से तीन है, आपको बताना है छः का क्या होगा। तो आप देख सकते हो, एक तो आप कहोगे यहाँ पे मल्टीपल है पैंतालीस, तीन का मल्टीपल है, छः का मल्टीपल होना चाहिए। तो आप देखोगे नब्बे और छियानबे, यानी कि ये मल्टीपल से आपका आंसर नहीं आ रहा, तो पैटर्न ढूंढो। अगर मुझे पैंतालीस पे जाना है तो मैं ये बोल सकता हूँ पचनम पैंतालीस होता है, पाँच इंटू नाइन मैं करूँगा, फाइव इंटू नाइन, तो मुझे फोर्टी फाइव मिलेगा। अब ये नाइन कैसे आया ये मुझे देखना है। नेक्स्ट में मैं ये बोल सकता हूँ तीन को मैंने एक से मल्टीप्लाई किया तो मुझे तीन आया। अब ये नौ कैसे आया, एक कैसे आया। अगर आप देखोगे पाँच माइनस दो का स्क्वायर करते हो तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाता है, नौ मिल जाता है। ऐसे ही आप यहाँ पे तीन माइनस दो का स्क्वायर करते हो तो आप देखोगे एक मिल जाता है। पैटर्न क्या हुआ, पैटर्न ये है जनरल पैटर्न, अगर ए रेशियो बी दिया हुआ है तो आपको क्या करना है, ए को मल्टीप्लाई करना है ए माइनस दो के स्क्वायर से, तो आपको क्या मिल जाएगा, बी मिल जाएगा। तो सेम आप यहाँ पे करोगे, आपका पैटर्न क्या है, छः और छः माइनस दो के स्क्वायर से आपको मल्टीप्लाई करना है, तो आप यहाँ पे देखोगे चार आएगा, चार का स्क्वायर सोलह, तो छः इंटू सोलह कितना हो जाएगा, नाइन्टी सिक्स हो जाएगा, जो कि आपका फोर्थ ऑप्शन है। तो इस तरीके से आप इसे देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे आप देखोगे सम डेस्क आर ट्रेज लिखा है, सम ट्रेज आर प्लेट्स लिखा है, सम प्लेट्स आर डेस्क लिखा है। तो आप देखो ये ऑल वाले तो वैसे ही यहाँ पे आपका एलिमिनेट हो जाएंगे, ये आंसर ही नहीं होंगे, क्योंकि आपको पता है ऑल वाला कब सही होता है। जैसे अगर ऑल यहाँ पे मैं पहले फिगर बना लेता हूँ, सम डेस्क आर ट्रेज लिखा है तो आप देखोगे सम डेस्क आर ट्रेज है, इस तरीके से बना सकते हो। सम ट्रेज आर प्लेट्स है तो ये आप बना सकते हो। और आगे आप देखो सम प्लेट्स आर डेस्क लिखा है, तो सम प्लेट्स आर डेस्क लिखा है तो एक आप यहाँ पे बना दो, ये आपका प्लेट्स ही है, ठीक है। इस तरीके से भी आप बना सकते हो। अब आप देखो ऑल डेस्क आर प्लेट्स, क्या आपको कहीं पे दिख रहा है कि ऑल डेस्क जो है वो सारे के सारे प्लेट्स हैं? आपको पता है ऑल वाला कब सही होता है, जो भी आपका ऑल के साथ यहाँ पे एलिमेंट है वो पूरा का पूरा ये आपका इस तरीके से प्लेट के अंदर होना चाहिए। तो कहीं है ऐसा, कहीं भी नहीं है, तो ये आपका गलत हो जाएगा। All plates are desk, desk है कहीं पे, ये भी नहीं, ये भी गलत हो जाएगा। सम प्लेट्स आर ट्रेज है, आप देख सकते हो सम प्लेट्स आर ट्रेज आपको यहाँ पे दिख रहा है, तो ये सही हो जाएगा। ऑल ट्रेज आर डेस्क है, ऑल ट्रेज आर डेस्क भी नहीं, ये भी गलत हो जाएगा। तो ये आपको देखते ही समझ में आ जाना चाहिए कि यहाँ पे सारे सम वाले स्टेटमेंट है। सम है तो ऑल वाला तो गलत ही हो जाएगा। क्यों हो जाएगा? क्योंकि आपको पता है ऑल में आपको क्या चाहिए, जो सारा का सारा ऑल के साथ जो एलिमेंट है वो पूरा का पूरा इसके अंदर आना चाहिए। तो यहाँ पे ये आपका थर्ड ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ओनली कंक्लूजन थर्ड फॉलोज। आप ये वेन डायग्राम से भी इसे देख सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पचपन ग्यारह पच्चीस है, ये आपका सेट एनालॉजी का क्वेश्चन है। यहाँ पे आप देखो आपको फिफ्टी फाइव फिफ्टी फाइव चाहिए, बड़े नंबर की ओर चाहिए। आप देखो स्क्वायर क्यूब आपको ध्यान में होनी चाहिए। आप देखो यहाँ पे पच्चीस है, यहाँ पे सोलह है, तो कहीं ना कहीं इसका यूज होगा। आप देखो पचपन इलेवन ट्वेंटी फाइव दिया हुआ है, तो पैटर्न क्या है, अगर आप देखो ट्वेंटी फाइव का अंडर रूट करते हो और इसे इलेवन से मल्टीप्लाई कर देते हो तो आपको फिफ्टी फाइव मिल जाता है। सेम आप यहाँ पे करोगे, आप देखोगे सोलह का आप अंडर रूट करोगे, सोलह का अंडर रूट करोगे, इसे आप सोलह से मल्टीप्लाई करोगे तो सिक्सटी फोर मिल जाएगा। तो सेम पैटर्न आपको यहाँ पे मिल जाएगा। नौ का अंडर रूट करो और इसे इलेवन से मल्टीप्लाई करो तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, आपको यहाँ पे मिल जाएगा थर्टी थ्री। इस तरीके से आप बोल सकते हो, या कई लोग ऐसे ही बोल सकते हैं। इसलिए खुद से ज़रूर करना क्वेश्चन को, क्योंकि पैटर्न आपके माइंड में जो पहले आ गया उससे आपका आंसर आ जाएगा। आप इसे ऐसे भी बोल सकते हो कि मैंने आपका पचपन को मैंने इलेवन से डिवाइड किया और उसका मैंने स्क्वायर कर दिया तो मुझे पच्चीस मिल गया, थर्ड नंबर मिल गया। ऐसे ही चौंसठ को मैंने सोलह से डिवाइड किया, इसका स्क्वायर किया तो मुझे सोलह मिल गया। ऐसे ही आप पहले ऑप्शन में देखोगे थर्टी थ्री को आप इलेवन से डिवाइड करोगे और स्क्वायर करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, थर्ड नंबर मिल जाएगा नाइन। ऐसे भी आप बोल सकते हो, कई लोग इसे ऐसे भी कर रहे होंगे, ऐसे भी सोच रहे होंगे। तो जैसे आपके माइंड में आता है आपको वैसे करना है, ठीक है। तो इसका फर्स्ट ऑप्शन आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो यहाँ पे क्या बोला है, गणेश अपनी माता के भाई के पिता की पोती के साथ टहल रहा है, वह किसके साथ टहल रहा है। देखो गणेश क्या है, गणेश जो है ये गणेश है, गणेश अपनी माता के भाई, माता के भाई के पिता, माता के भाई के पिता यानी कि इनके पिता गणेश के नाना हो गए, पिता की पोती, पिता की पोती का मतलब क्या हो गया कि ये इसके भाई की यहाँ बेटी होगी, पोती के साथ टहल रहा है, तो ये आपके क्या हो गए, ये एक ही जनरेशन में, एक ही जनरेशन में है, तो ये आपके क्या हो जाएंगे, कजिन हो जाएंगे, चचेरी ममेरी फुफेरी बहन। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन आ जाएगा। तो आप देख भी सकते हो डॉटर हो नहीं सकता, डॉटर के साथ टहलेगा नहीं, अगर डॉटर होती तो एक जनरेशन नीचे होती, तो ये आपका सेम जनरेशन में है, तो सेम जनरेशन में एक ही ऑप्शन है, कजिन है, और आप देख भी सकते हो यहाँ पे। तो इसका राइट आंसर आपका क्या है यहाँ पे, थर्ड ऑप्शन, वो उसका, वो उसकी कजिन होगी।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये आपका मिरर इमेज का क्वेश्चन है। तो मिरर इमेज का क्वेश्चन है तो आपको पता है कि जो भी यहाँ पे आपका टी लिखा है, टॉप का बॉटम हो जाता है, बॉटम का टॉप हो जाता है। मैंने आपको मिरर इमेज में बताया भी है, अगर आपको ऐसे समझ में नहीं आता है तो आप एक पेज में बना के भी देख सकते हैं, मिरर इमेज की वीडियो देख लेना। आप देखो पहले में टी है तो ये तो आपका होगा नहीं, क्योंकि यहाँ पे ये तो एलिमेंट ही अलग आ गया, ठीक है, तो यहाँ पे ये होगा नहीं ऑप्शन। फिर इसके बाद देखो इन टी, इन टी टी सब में सेम है, आगे ई भी सेम है, दो आप देखो ये वाला ऑप्शन एलिमिनेट हो जाएगा, ठीक है, तो टॉप का बॉटम होना चाहिए, लेफ्ट का राइट नहीं। आप देखो यहाँ पे लेफ्ट राइट वाला केस हो गया, तो ये भी आपका नहीं होगा। उसके बाद देखो दोनों में सेम है, फिर आप देखोगे नाइन सेम है, फिर आप देखोगे ई सेम है, लेकिन आप देखो ये के, के जो यहाँ पे बन गया है ये आपकी कौन सी इमेज है, ये आपकी मिरर इमेज है, जबकि आपको यहाँ पे वाटर इमेज वाला कॉन्सेप्ट चाहिए, तो ये आपका इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ ऑप्शन, ये भी आपका एलिमिनेट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपको यहाँ पे बताना है कि आपका लेटर सीरीज है, आगे कौन सा आपका यहाँ पे अल्फ़ाबेट आएगा। आप देखो पहला यू है, फिर ओ है, फिर आई है, ई है, ये क्या है, ये तो आपके वॉवल्स हैं। आप देखो यू ओ आई ई, फिर क्या आएगा, ए आएगा, ठीक है, ए ई आई ओ, तो यहाँ पे ए से शुरू होना चाहिए, यहाँ पे ए आना चाहिए, तो ये ऑप्शन, ये ऑप्शन एलिमेंट आपका आंसर सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट वाले में देखोगे भी से वाई गया, वी से वाई गया तो बाईस प्लस तीन पच्चीस, पच्चीस प्लस तीन बी, और बी से ई प्लस तीन, और ई से आप प्लस तीन करोगे तो आपको पाँच प्लस तीन आठ एच मिल जाएगा, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ए एच, यानी कि पहला वाला जो अल्फ़ाबेट है वो आपके वोवल्स हैं, बाकी उसके बाद दूसरे वाले अल्फ़ाबेट में प्लस तीन हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको बताना है find at odd number pair, odd number pair आपको बताना है। तो यहाँ पे 20 का 11 है, आप कैसे यहाँ पे जा सकते हो, आप ये बोल सकते हो अगर मैं 11 को 2 से मल्टीप्लाई करूँ, ग्यारह दूनी बाईस माइनस दो करूँ तो मेरे पास 20 है, और ऐसे ही मैं चार दूनी आठ माइनस दो करूँ नेक्स्ट वाले में तो मुझे यहाँ पे छः मिल जाएगा। इस वाले ऑप्शन में देखूँगा सात दूनी चौदह माइनस दो करूँगा तो मुझे बारह मिलेगा, लेकिन यहाँ पे मुझे ऐसा नहीं मिलेगा। यहाँ पे आप देखोगे नौ दूनी अट्ठारह माइनस दो करूँगा तो मुझे यहाँ पे सोलह मिलना चाहिए था, जबकि यहाँ पे पंद्रह है, तो ये आपका डिफरेंट है, बाकी तीनों ऑप्शन आपके सेम है। या आप ऐसे बोल दो कि बीस का हाफ किया आपका दस आया, दस में एक जोड़ा इलेवन, ऐसे ही आप छः का हाफ किया तीन आया, उसमें एक जोड़ा चार, कैसे भी आप बोल सकते हो, जैसे आप चाहो, पहले वाले से दूसरे नंबर पे जाओ या दूसरे वाले से पहले नंबर पे जाओ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये है आपका एम्बेडेड फिगर। अब देखो एग्जाम में कभी ये वाले क्वेश्चन जो होते हैं ना, होते तो आसान है, लेकिन ये बड़े कंफ्यूजिंग और टाइम कंज्यूमिंग हो जाते हैं, क्योंकि इसमें आपके जो चारों ऑप्शन है ना, अभी तो आपको ऐसे दिख रहे हैं, एग्जाम में आपके इसके नीचे होते हैं, तो एक ही आपका एक ही स्क्रीन पे दिखते ही नहीं है। तो इसमें आपको देखने जो जितनी जल्दी इसे देख पाएगा उतनी जल्दी कर लेगा, यानी कि आप इसे प्रैक्टिस कर सकते हो इस तरीके से। तो इसमें जो फिगर है दूसरा है, आप देख भी सकते हो, दूसरा वाला फिगर आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस तरीके से बनाया हुआ है, ठीक है, ये आप देख सकते हो। यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, ये वाला यहाँ पे बना हुआ है, ठीक है। तो ये फिगर है आपका, ये क्वेश्चन में ऐसा कुछ नहीं है कि आप, बस ये है कि जिसकी नज़र तेज़ है और जो जितनी जल्दी से देख सकता है, क्योंकि इसमें एक तो ऑप्शन भी आपके ऐसे आते हैं कि नीचे आते हैं, एक स्क्रीन में चार के चार ऑप्शन नहीं आते, तो कभी ऊपर कभी नीचे आपको करना पड़ता है। तो इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, सेकेंड ऑप्शन है। एम्बेडेड फिगर में आपको पता है कि यहाँ पर रोटेशन अलाउड नहीं है, यानी कि जैसा फिगर यहाँ पे आपको ऑप्शन में दिया हुआ है अगर आप इसको उठा के इसमें रखें तो फिट आ जाना चाहिए। इस तरीके से आपको यहाँ पे ऑप्शन देखना है। तो सेकेंड इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, आपको बताना है कि यहाँ पे वन का अपोजिट क्या है। तो अगर आप इन दोनों को कंपेरिजन करते हो तो यहाँ पे आप देखो वन से हम यहाँ पे करते हैं, पहले वन है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में, फिर सिक्स, फिर टू। यहाँ भी हम क्लॉकवाइज डायरेक्शन में वन, फिर आपका फोर, फिर फाइव। तो फोर और सिक्स से अपोजिट हो गए, टू और फाइव अपोजिट हो गए, तो बचा कौन सा, एक का अपोजिट कौन सा बचा, तीन बचा। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, थर्ड ऑप्शन आ जाएगा, तीन आ जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, त्वचा का स्पर्श है, नाक का क्या होगा, पसीना होगा नहीं, नथ होगा नहीं, स्वाद होगा नहीं, नाक का क्या हो जाएगा, गंध हो जाएगा। सिंपल सा क्वेश्चन है अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, एच से, ठीक है, ये आपका लेटर एनालॉजी का क्वेश्चन है। H M D, H M D को यहाँ पे क्या लिखा गया है, के ओ ई लिखा हुआ है। तो आप देखो एच से डी गया तो आठ प्लस तीन ग्यारह है, एम से ओ गया तो आपका तेरह प्लस दो पंद्रह है, और डी से ए गया प्लस वन है। यानी कि आप कह सकते हो पहले वाले अल्फ़ाबेट में प्लस तीन है, दूसरे वाले अल्फ़ाबेट में प्लस टू है, फिर प्लस वन है। तो यहाँ पे आपको बताना है एफ एल बी, आपको चाहिए यहाँ पे एफ एल बी, ठीक है। तो यहाँ पे आपका क्या होगा, तो आपको पता है एफ है तो यहाँ पे सी होना चाहिए, सी से आप प्लस तीन करोगे तभी आपको एफ मिलेगा। तो एक ही ऑप्शन है, फोर्थ इसका आंसर हो जाएगा। आगे जे आएगा, फिर यू आएगा, जे से एल प्लस टू, यू से भी प्लस वन, ठीक है। पहले अल्फ़ाबेट में प्लस तीन है, फिर प्लस टू है, फिर प्लस वन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को देखो, ये फिर से फिगर सीरीज का क्वेश्चन है। यहाँ पे क्या है आपका पैटर्न है, कोई भी एक एलिमेंट को देखो कैसे मूव करा, और एलिमेंट भी ऐसा देखना जो आपका ऑप्शन में सेम नहीं होना चाहिए। अगर आपके सारे ऑप्शन में वो एलिमेंट वहीं पर होगा तो आपको कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा, आप उसे जल्दी नहीं कर पाओगे। अब देखो यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ तो यहाँ पे जे है और यहाँ ई है और इन दोनों में ये है, तो मैं इस एलिमेंट को देखता हूँ कि कैसे आपका यहाँ पे अलग है, ठीक है। आप देखोगे ये जो डी है, जो यहाँ पे एस कैसे आया, ठीक है। आप देखो ये डी इस एलिमेंट पे देखता हूँ कि ये कैसे मूव कर रहा है। आप देखोगे ये एस यहाँ पे आ गया हुआ है, ठीक है। उसके बाद आप देखोगे कि यहाँ पे ये एस आ गया है, फिर ये ट्रायंगल कहाँ से आया, ये ट्रायंगल आपका यहाँ से आया हुआ है, ऐसे आप कह सकते हो। फिर आप देखोगे यहाँ पे ये डी, ठीक है, डी यहाँ पहुँच गया। फिर आप देखोगे ये वाला यहाँ पहुँचा है, तो इसका मतलब ये वाला फिगर यहाँ पे होना चाहिए, यहाँ पे एरो ये होना चाहिए। तो आप देखो ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट, इन दोनों में से एक होगा, ठीक है। आप समझ रहे हो जो मैं यहाँ पे आपको बता रहा हूँ, तो इसलिए फिगर सीरीज के एक बार जरूर वीडियो देखना, वहाँ पे मैंने अच्छे से आपको समझाया हुआ है। मैं आपसे ये कहना चाह रहा हूँ कि आपको एक एलिमेंट देखना है कि वो कैसे मूव कर रहा है कोई भी जगह का। मैं यहाँ पे देख रहा हूँ कि ये जो डी है ना, ये यहाँ पे, ये डी की, ये वाली प्लेस को मैं देख रहा हूँ कि यहाँ पे कैसे हो रहा है। आप देखो जब मैं यहाँ से यहाँ गया ना, जब मैं यहाँ से यहाँ गया तो देखो यहाँ पे इस इस कॉर्नर में एस आ गया, यानी कि ये वाला एलिमेंट यहाँ आ गया। समझ में आया? फिर मैंने देखा कि यहाँ पे, ठीक है, ये वाला देखो अब ये ट्राइंगल कैसे आया, ये ट्राइंगल यहाँ से उठ के यहाँ आया, ये भी अल्टरनेट पैटर्न है यहाँ पे, ठीक है। एक बार तो ये वाला एलिमेंट यहाँ जा रहा है, फिर एक बार ये ट्राइंगल यहाँ पे जा रहा है। तो अब नेक्स्ट में आप देखोगे ये वाला एलिमेंट यहाँ चले जाएगा, देखो डी आ गया ना यहाँ पे। अब जब यहाँ से यहाँ जाएंगे तो ये एलिमेंट यहाँ पे पहुँच जाएगा। बात समझ में आ गई? तो यहाँ पे आपका एरो आएगा। तो एक आपको जैसे ही पता चला आपके दो ऑप्शन एलिमिनेट हो गए, ठीक है। पूरे आप सारे एलिमेंट देख सकते हो कैसे पैटर्न लग रहा है। अब मैं यहाँ पे दूसरा एलिमेंट देखता हूँ। अब देखो इन दोनों में क्या डिफरेंट है, आप देखोगे यहाँ पे एस है, यहाँ पे डी है, तो मैं क्यों ना ये वाला एलिमेंट देखता हूँ कि ये कैसे आ रहा है। तो यहाँ पे ये ट्राइंगल कहाँ से आया, मैंने कहा ये ट्राइंगल यहाँ से उठ के यहाँ गया। फिर मैं यहाँ पे देखता हूँ कि ये एस कहाँ से आया, तो मैं ये कहूँगा कि ये एस जो था यहाँ पे ये वाला एलिमेंट यहाँ से आया। फिर देखो यहाँ पे एरो कहाँ से आया, ये यहाँ से उठ के यहाँ गया। फिर देखो ये एरो यहाँ से गया, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या आना चाहिए, डी आना चाहिए, ये वाला उठ के यहाँ पे आना चाहिए। तो आप देखो डी कौन से ऑप्शन में, इसमें ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। समझ में आ रहा है? ठीक है, फिर से ये वाला स्टेप फिर से बताता हूँ मैं आपको दूसरे कलर से, ठीक है, आप देखना, ठीक है, कैसे यहाँ पे जा रहा है। पहले ही बताया हुआ है कि आप वीडियो ज़रूर देख लें फिगर सीरीज की। आप देखो मैंने कहा कि एरो का मुझे पता चल गया, अब मैं देखता हूँ कि ये वाला एलिमेंट दोनों में डिफरेंट है, तो मैं इस पोजीशन में कैसे एलिमेंट आ रहा है ये मैं देखने की कोशिश करता हूँ। आप देखो यहाँ पे क्या हुआ, ठीक है, यहाँ पे आपका ये ट्राइंगल है, मैंने कहा कि ये ट्राइंगल कैसे आया होगा, जब मैं यहाँ से यहाँ गया तो मैंने देखा ये ट्राइंगल यहाँ से उठ के यहाँ चले गया, ठीक है। अब मैंने देखा ये एस कैसे आया, एस कैसे आया, तो मैंने देखा ये एस, ये वाला एस यहाँ आ गया, आप देखो एस आ गया, यानी कि एक बार ये एलिमेंट यहाँ आ गया, फिर उसके बाद ये एस यहाँ उठ के यहाँ आया। फिर देखो इसके बाद देखो ये वाला एलिमेंट यहाँ पहुँच गया, देखो एरो यहाँ पहुँच गया, तो इसका मतलब नेक्स्ट में जब हम यहाँ पे क्या आएगा, डी यहाँ पे आ जाना चाहिए, तो डी यहाँ पे आना चाहिए इसी ऑप्शन में, तो ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो फोर्थ ऑप्शन इसका राइट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट देखो टिकट, एरोप्लेन, रेल है, तो एरोप्लेन और रेल तो अलग हो जाएंगे, दोनों में आपका टिकट लगता है, तो ये एरोप्लेन, रेल और ये आपका टिकट हो गया। टिकट आपका एरोप्लेन रेल में भी लगता है और कहीं भी लगता है, बस में भी लगता है, तो इस तरीके से बन जाएगा। तो फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है ऑड, आपको बताना है कि यहाँ पे ऑड लेटर क्लस्टर क्या होगा। आपको इनकी पोजीशन याद होनी चाहिए, सिंपल है। देखो दो चार छः, छः चार दस, दस चार चौदह, यानी कि प्लस चार का है, हर अल्फ़ाबेट के बीच में जो गैप है प्लस चार का है। यहाँ भी देखोगे चार आठ चार बारह चार सोलह प्लस चार का गैप है। यहाँ आप देखोगे दस चार चौदह चार अट्ठारह चार बाईस प्लस चार का गैप है हर अल्फ़ाबेट के बीच में। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, आप देखो आठ है फिर उसके बाद दस है, यहाँ पे प्लस दो का, यानी कि ये आपका डिफरेंट हो गया, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। ये है आपका इंग्लिश डिक्शनरी वाला आसान क्वेश्चन होता है। आप देखो पहला ऑप्शन तो आपको देखना ही नहीं है, पहले में थर्ड है तो ये थर्ड वाला तो आपका देखना ही नहीं है। उसके बाद देखो इसके बाद क्या आ रहा है, पाँच और छः, पाँच और छः में आप देखो कौन बड़ा, कौन पहले आएगा, तो आप देखो W A R D, W A R D पहले आर आएगा ई आएगा, पहले ई आएगा, तो ये आपका छः पहले आएगा, तो ये दो ऑप्शन, दो ऑप्शन एलिमिनेट। अब देखो पाँच और दो को देखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि दोनों ऑप्शन में पाँच और दो है। चार और एक में पहले कौन आएगा ये आप देख लो, ये चार है ये एक है। आप देखो W A R R, W A R R I है, फिर यहाँ है, तो आई पहले आएगा या ए पहले आएगा, ए आएगा, तो यानी कि चार पहले आना चाहिए, तो ये ऑप्शन फोर्थ हो गया, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नंबर सीरीज का क्वेश्चन है आठ पंद्रह छब्बीस क्वेश्चन मार्क छप्पन पिछहत्तर। अब देखो यहाँ पे गैप देखो आठ सात पंद्रह, यहाँ पे आप गैप देखोगे पंद्रह और छब्बीस के बीच में जो गैप है आपको यहाँ पे मिलेगा पंद्रह दस इलेवन का। आप देखो सात और ग्यारह गैप देख के समझ में आ जाना चाहिए, कहीं ना कहीं ये प्राइम नंबर वाला लॉजिक हो सकता है। आप देखो छप्पन से पिछहत्तर के बीच में अगर आप गैप देखोगे तो यहाँ पे आपको कितना आएगा, पंद्रह में से छः नौ, छः में से पाँच एक, उन्नीस का गैप आ गया, तो यहाँ भी ये प्राइम नंबर है। तो नेक्स्ट जो प्राइम नंबर आएगा वो तेरह का गैप होना चाहिए, और छब्बीस और तेरह कितना हो जाएगा उनचालीस, तो और नेक्स्ट आप देखोगे सत्रह का गैप है, तो सत्रह और उनचालीस छप्पन, तो इसका राइट आंसर आपका क्या आ जाएगा उनचालीस, जो कि आपका फर्स्ट ऑप्शन है। तो यहाँ पे आपका प्राइम नंबर का गैप है। ये मैंने जब आपका पेपर होने वाले थे उसी टाइम मैंने उससे पहले मैंने आपको क्वेश्चंस करवाए थे प्राइम नंबर वाले, मैंने बोला था कि प्राइम नंबर का भी आपका आता है, तो आप देख सकते हो प्राइम नंबर का ये पहले ये पैटर्न पहले भी आ चुके हैं, इसमें जो ऐसा कोई भी पैटर्न नहीं है, कोई नया यहाँ पे आपको पैटर्न देखने को नहीं मिलेगा, सारे पैटर्न पहले पूछे जा चुक-, जा चुके हैं, मतलब लेटेस्ट क्वेश्चन में। अब यहाँ पे देखो क्या पैटर्न है, तो मैंने बताया जब आपके नंबर आपके ज़्यादा होते हैं, ठीक है, यानी कि आपका जो भी आपकी संख्या है वो तीन चार डिजिट के, तो वहाँ पे आप गैप देख सकते हो, गैप देख सकते हो, डिजिट सम देख सकते हो। हालांकि आजकल डिजिट सम वाले के लिए तो पहले ही मना कर लेता है, क्वेश्चन में लिखा होता है कि आपको नंबर को ब्रेक करके लॉजिक नहीं लगाना है। तो यहाँ पे आप देखो, अगर आप गैप देखोगे तो गैप आपको समझ में आ जाएगा। आप देखो गैप सेवन वन एट थ्री लिखा हुआ है, आप देखो थ्री एट फाइव जीरो, अगर आप इसमें से आप देखो इन दोनों के जो बीच में गैप है वो आपका कितने का है, आपको नज़र आएगा तीन का आठ पाँच, आठ में से पाँच तीन, यहाँ पे आप देखोगे ग्यारह में से आठ तीन, छः में से यहाँ ये आपका जो गैप है वो आपका चार बार तीन है, यानी कि माइनस आपको करना है इतना। इसी तरीके से आप देखो आठ नौ सात दो में से आप माइनस करोगे तो आपको ये नेक्स्ट नंबर मिलेगा, बारह में से तीन नौ, आप छः में से तीन तीन, और यहाँ पे आपका नौ में से तीन छः, आठ में से तीन पाँच मिला है। तो सेम आप यहाँ पे करोगे सिक्स नौ पाँच सात में से आपको ये माइनस कर देना है, तो आप देखोगे सात में से तीन आपका चार आ जाएगा, एक ही ऑप्शन है, तो ये इसका आंसर हो जाएगा। पाँच में से तीन दो है, नौ में से तीन छः है, छः में से तीन तीन, तो सेकेंड ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा, गैप है इसमें सिंपल। नेक्स्ट देखो आपको बताना है कि चार का अपोजिट कौन होगा। चार का अपोजिट आप यहाँ पे देख सकते हो छः, ठीक है, छः कॉमन है तो छः से हम यहाँ पे क्लॉकवाइज लिख देते हैं, छः आएगा, पाँच आएगा, चार। इस वाले फिगर टू में देखो छः आएगा, दो आएगा, तीन, तो चार का अपोजिट कौन है, चार का अपोजिट तीन है, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, फोर्थ ऑप्शन आ जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, पाँच का छः सौ पच्चीस है, आठ का पच्चीस साठ है। तो आप देखो पाँच की पावर चार छः सौ पच्चीस तो होता है, लेकिन यहाँ पे आठ की पावर चार पच्चीस साठ नहीं होता। तो अब और क्या पैटर्न हो सकता है, आप देखो अगर आप पाँच का क्यूब करते हो तो एक सौ पच्चीस मिलेगा, एक सौ पच्चीस को पाँच से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको कितना मिल जाएगा, पच्चीस साठ मिल जाएगा, सॉरी छः सौ पच्चीस मिल जाएगा, छः सौ पच्चीस मिल जाएगा। सेम आप यहाँ पे देखोगे आठ का क्यूब करते हो तो आपको पाँच सौ बारह मिलेगा, फिर इसे पाँच से मल्टीप्लाई करोगे तो आप देखोगे पाँच दूनी दस या पाँच पच्चीस सौ बारह पंचे साठ हो गया तो पच्चीस सौ साठ हो जाएगा, ठीक है, ये आप देख सकते हो। नेक्स्ट में पाँच हज़ार है तो यानी कि यहाँ पे क्या होना चाहिए, दस का क्यूब होना चाहिए इंटू पाँच, तो ये आपका क्या हो जाएगा, पाँच हज़ार हो जाएगा। तो पैटर्न सिंपल सा है, अगर आप कहोगे कि ये ए रेशियो बी है तो आप बोलोगे बी का क्यूब इंटू फाइव हम करेंगे तो हमें क्या मिल जाएगा, ए मिल जाएगा। इस तरीके से आप इसे देख सकते हो, यहाँ पे आपको दिख भी रहा है, सिंपल सा है। स्क्वायर क्यूब वाले पैटर्न मैंने आपको बताया है कि जब भी आपके ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो स्क्वायर क्यूब पे जरूर ध्यान देना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट है आपका आस्क को 62 लिखा है, बाई को 64 लिखा है, आपको बताना है क्राई को क्या लिखा जाएगा, ए एस के, इसको आपका क्या लिखा है, 62 लिखा है। तो इनकी पोजीशन आपको याद होनी चाहिए, ये आप देखो एक उन्नीस और यहाँ पे ग्यारह, तो आप देखोगे 20 हो गया और ये इकतीस, इकतीस हो गया, इकतीस का मैं डबल करता हूँ तो मुझे 62 मिल जाता है। सेम मैं यहाँ पे बाई में करूँगा बी वाई ई, तो ये आपका कितना हो जाएगा, दो पच्चीस पाँच, ये आपका सम कितना आ जाएगा, पच्चीस पाँच तीस, तो बत्तीस आ जाएगा, बत्तीस का डबल करूँगा चौंसठ है। तो सिंपल है, पोजीशन का सम कर रहे हैं उसका डबल कर रहे हैं तो हमें आंसर मिल जा रहा है। तो यहाँ पे आप देखो तीन क्राई को कर रहा हूँ सी आर वाई, तीन अट्ठारह पच्चीस, तो पच्चीस और तीन अट्ठाईस हो गया, अट्ठाईस और आठ आपका छत्तीस दस छियालीस, छियालीस हो जाएगा, छियालीस का डबल करूँगा तो आपका कितना आ जाएगा, नाइन्टी टू आ जाएगा। तो इसका आंसर आपका क्या है, फोर्थ ऑप्शन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, ये आपका मैथमेटिकल साइन वाला है, इसे आपको कैसे करना है, ठीक है, इसमें तो आपको ऑप्शन ही चेक करने हैं, लेकिन मैंने बताया आप और कैसे कर सकते हो। आप देखो इक्वल टू के बाद क्या होल नंबर है, अगर आप देखो यहाँ पे डिवाइड होता तीन डिवाइड चौदह है तो क्या ये डिवाइड कर पाएगा, यहाँ से आपका पॉइंट पे नंबर आएगा, इससे पहले आपका माइनस भी है तो मल्टीप्लाई भी नहीं थी, मल्टीप्लाई भी इसको इससे पहले आपको नहीं दिख रहा है। अगर मल्टीप्लाई होता तो कहीं ना कहीं हम ये कहते कि आगे वाले नंबर से कट सकता है, लेकिन आप देखो तीन डिवाइड तीन डिवाइड चौदह है, क्या यहाँ से आपको पॉइंट पे नंबर मिलेगा? अब पॉइंट पे नंबर मिलेगा और आगे आपका जो इक्वल टू के बाद है ये होल नंबर है, तो ये आपका ऑप्शन हो नहीं हो नहीं सकता। मैंने पहले भी आपको बताया है कई बार। इसी तरीके से आपको ऑप्शन चेक करना है, ठीक है, ऑप्शन चेक करोगे तो आपका हो जाएगा। बाकी इसमें डिवाइड वाले पे आप ज़्यादा फोकस करना, ठीक है, बाकी आप ऑप्शन ही चेक कर सकते हो। कहीं पर ऐसा होगा कि डिवाइड भी हो जा रहा होगा तो वहाँ पे आपको ऑप्शन ही चेक करने पड़ेंगे। तो यहाँ पे आप सीधे फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे चेक कर सकते हो, दो सौ छप्पन डिवाइड चार माइनस नौ गुणा तीन है प्लस चौदह है, तो आप देखोगे ये कितना हो जाएगा। इसे आप यहाँ पे करोगे चौंसठ माइनस सत्ताईस प्लस चौदह, तो ये आपका सेवेंटी एट आ जाएगा, माइनस सत्ताईस, तो ये आपका एक, सात में से दो पाँच, इक्यावन इसका आंसर आ गया, बराबर आ गया, तो फोर्थ ऑप्शन है। ये तो आसानी क्वेश्चन था, लेकिन टाइम ले सकता है आपका, क्योंकि क्योंकि अगर ऑप्शन ऐसे आ गए कि जहाँ पे सारे आपके डिवाइड हो रहे हैं, हालांकि बहुत कम बार ऐसा होगा, नहीं, कहीं ना कहीं आप ऑप्शन एलिमिनेट करके इसे जल्दी कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, नेक्स्ट देखो रिपीटेड सीरीज का है। अब देखो यहाँ पे क्या है, आप देखो सी से स्टार्टिंग हो रही है, ई पे ख़त्म हो रहा है, तो ग्रुप बना लो, एक ग्रुप आपका ये बना, एक ग्रुप आपका ये बना, एक ग्रुप आपका ये बन जाएगा, एक ये बन जाएगा। अब देखो अगर मैंने आपको रिपीटेड सीरीज का लिंक भी शेयर किया था, उसी में से ये पैटर्न, और ये पैटर्न लेटेस्ट पूछा गया था, वही पैटर्न आपको यहाँ पे दिखेगा। तो आप देखो सी एल, आप देखो C L O, C L O, तो यानी कि आप देखो यहाँ पे ओ आ जाएगा, उसके बाद वी है, फिर यहाँ पे एल ओ, आप देखो डब्लू है। अब देखो यहाँ पे जो आपका चौथा वाला अल्फ़ाबेट है ना, पहले वाले में भी है, फिर डब्लू है, तो एक प्लस हो रहा है, ठीक है, ये पैटर्न आपको पता है। फिर आप देखोगे सी एल ओ, यहाँ पे एक प्लस होगा तो डब्लू के बाद क्या आ जाएगा चौथे नंबर पे, यहाँ पे एक्स आ जाएगा, तो यहाँ पे आपको एक्स मिलेगा और लास्ट में ई है। फिर आप देखो सी एल ओ, फिर प्लस वन होगा तो यहाँ पे आपका वाई आ जाएगा, तो यहाँ पे वाई होगा, तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, O L O X E L Y, O L O X E L Y, fourth option आ जाएगा, जो कि आपका राइट आंसर है। पैटर्न आप यहाँ पे देख सकते हो कि आपका सी एल ओ ई, ठीक है, तो ये सारे जो पहले, दूसरे, तीसरे और पांचवें नंबर पे अल्फ़ाबेट है, ये तो आपके सेम रिपीट हो रहे हैं हर ग्रुप पे, लेकिन जो चौथा वाला है उसमें आपका प्लस वन हो रहा है, प्लस वन हो रहा है। कभी ऐसा हो सकता है पहले वाले में प्लस वन हो जाए, कभी लास्ट वाले में प्लस वन हो जाए, तो किसी भी पोजीशन में आपका प्लस वन हो सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, टेबल को ये लिखा हुआ है, स्विंग को ये लिखा हुआ है, आपको बताना है फ्रेम को क्या लिखा जाएगा। T A B L E, table को आपका यहाँ पे लिखा गया है E L E A T. आप देखो ये दोनों तो आपस में क्रॉस में है, ये दोनों भी यहाँ पे क्रॉस में है, और ये बी से ई प्लस तीन किया हुआ है, ठीक है, तो बीच वाले एलिमेंट में प्लस तीन है, बाकी आपका क्रॉस में लिखे गए। सेम फ्रेम को हम यहाँ पे कर लेंगे, ठीक है, आप इसको स्विंग को करके देख सकते हैं। देखो जी एस आपका क्रॉस में है, आसान पैटर्न है, F R A M E, ये क्रॉस में तो यहाँ पे ई आ जाएगा, ये एफ आ जाएगा, ये दोनों भी क्रॉस में तो ये एम आएगा, आर आएगा, यहाँ पे प्लस तीन करना है, प्लस तीन करोगे तो यहाँ पे आपका डी आ जाएगा, तो आपका आंसर क्या होगा, आपका आंसर यहाँ पे हो जाएगा E M D R F, जो कि आपका सेकेंड ऑप्शन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं देखते हैं लास्ट क्वेश्चन, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखना है कि माइनस और प्लस को आपको चेंज करना है, पहला ही ऑप्शन आपका आ जाए तो ये आपका जल्दी हो जाएगा। अब यहाँ भी आपको देखना है, जैसे आप देखो दूसरे ऑप्शन को आप कैसे एलिमिनेट कर सकते हो, मैंने बताया डिवाइड पर फोकस करना। आप देखो इक्वल टू के बाद आपका होल नंबर है, अब देखो डिवाइड और माइनस आपस में एक्सचेंज होगा, तो आप देखो ये बहत्तर माइनस बहत्तर डिवाइड वन सिक्सटी हो जाएगा। क्या इसको ये पूरी बार डिवाइड कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। कहीं ना कहीं पॉइंट में आपका नंबर आने वाला है, तो पॉइंट में अगर आपका नंबर आने वाला है जबकि इक्वल टू के बाद आपका होल नंबर है, तो ये ऑप्शन आपका सही नहीं होगा, ठीक है। मैं ये आपको काफ़ी बार बता चुका हूँ, तो मैथमेटिकल साइन की भी आप क्वेश्चंस देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप पहले वाला ऑप्शन को करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। जैसे यहाँ पे हम कर लेते हैं पाँच सौ अट्ठासी डिवाइड अट्ठाईस गुणा बत्तीस है, ठीक है, गुणा बत्तीस है, और प्लस की जगह माइनस है, प्लस की जगह माइनस है सेवेंटी टू, और माइनस की जगह आपका क्या है, प्लस है वन सिक्सटी। तो आप देखोगे कितनी बार जाएगा, अट्ठाईस बीस, ठीक है, तो ये आपका छप्पन पाँच सौ साठ हो जाएगा, ये आपका इक्कीस बार जाएगा, ठीक है, तो यहाँ पे इक्कीस आ जाएगा, इक्कीस गुणा बत्तीस माइनस बहत्तर प्लस एक सौ साठ, ठीक है, तो इक्कीस और बत्तीस बयालीस चार, इक्कीस तिया तिरसठ और साठ छः सौ बहत्तर हो जाएगा, छः सौ बहत्तर बहत्तर प्लस एक सौ साठ, ये आपका आ जाएगा सात सौ साठ। तो इसका आंसर आपका क्या है, पहला ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तो मैथमेटिकल साइन वाले क्वेश्चन में आपको मैंने बताया, अगर डिवाइड वाले साइन पर आप ज़रूर फोकस करना, ठीक है, डिवाइड वाले साइन पर, बाकी फिर आपको बाकी ऑप्शन यहाँ पे देखने पड़ेंगे। तो ये जो क्वेश्चंस थे यहाँ पे पहली शिफ्ट में पूछे गए थे, तो इस शिफ्ट को यहीं पर समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। तो आप क्वेश्चन देखो, आपके पास जो भी क्वेश्चन आता है खुद से प्रैक्टिस ज़रूर करना, जब खुद से करोगे तभी आपको फ़ायदा मिलने वाला है। आप अभी वीडियो में देखोगे और देख के फिर कुछ नहीं करोगे तो फिर कोई फ़ायदा नहीं मिलने वाला है। मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने जो ये फिगर सीरीज के क्वेश्चन यहाँ पे आप देखोगे ना, ये सारे पहले पूछे गए हैं, मतलब यही पैटर्न सेम पैटर्न पहले पूछे गए हैं, तो आपको वो करने पड़ेंगे। प्रैक्टिस आप करो, एक बार प्लेलिस्ट में जाके तो देखो, वहाँ पे सारे क्वेश्चंस आपको करवाए हुए हैं लेटेस्ट, जो भी आपके नए क्वेश्चन है वो भी मैं आपको वहाँ पे करवा देता हूँ। मतलब नए कहने का मतलब है जिसमें अलग पैटर्न आपका आता है। तो ये आपका, इसे हम यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट।